Hello everyone, my name is Kamini Singh और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं प्रैक्टिस पेपर क्लास नाइन्थ का, साइंस का प्रैक्टिस पेपर डिस्कस करेंगे। ये पार्ट टू है वीडियो का, पार्ट वन ऑलरेडी आ चुका है जिसमें हमने सेक्शन ए डिस्कस किया था, जिसमें 24 क्वेश्चंस थे। हमने 24 क्वेश्चंस ऑलरेडी डिस्कस कर लिए हैं। आपका लिंक आई बटन में मिल जाएगा, आप क्लिक करके डायरेक्टली वीडियो देख सकते हैं। ये MCQ Series का पार्ट है बिकॉज इस बार सारे ही क्वेश्चंस MCQ form में पूछे जाएँगे और ये वीडियो देखने से आपको हेल्प मिलेगी जानने में कि किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। So without wasting any time let's get started. सबसे पहले इंस्ट्रक्शंस देख लेते हैं। Section B में 24 क्वेश्चंस हैं, जैसा कि मैं बता चुकी हूँ ऑलरेडी। 25 से लेकर 48 क्वेश्चन नंबर तक Section B के अंडर आएगा, जिसमें से आपको कुछ 20 क्वेश्चंस करने हैं। First attempted 20 questions will be evaluated, यानी कि शुरुआत के 20 क्वेश्चन ही चेक होंगे आपके, और उसके बाद मान लीजिए आपने 48 के सारे के सारे क्वेश्चन 24 के 24 कर लिए, तो लास्ट के जो चार क्वेश्चंस हैं वो चेक नहीं होंगे, चाहे वो सही हो तब भी। तो ये क्वेश्चंस आप ध्यान से करिएगा कि जो आपको एग्जैक्टली सही आते हैं पहले वो अटेम्प्ट कीजिए और फिर उसके बाद देखिए कि आप कहाँ पर क्वेश्चन कर सकते हैं, यानी या फिर सिर्फ 20 क्वेश्चंस ही करिए जो जिसमें कि आप फुल श्योर हो। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन, एक संयोजी ऊतक और उनके कार्य का सही मिलान चुनिए। मतलब यहाँ पर जो पी क्यू आर एस दिया हुआ है, इनमें आपको टिश्यूज दिए हुए, कनेक्टिव टिश्यूज, और यहाँ पर उनके फंक्शंस दिए हुए हैं, तो आपको सही मैच करना है। यहाँ पर हम लिख लेंगे मैच करके। सबसे पहले फर्स्ट जो है पी जो है वो है टेंडन। टेंडन हमें पता है क्या होता है, क्या कनेक्ट करता है, कनेक्ट्स मसल टू बोन्स, यानी कि इसके साथ फोर्थ मैच होगा। फिर ligament connects bone to bone, ligament है क्यू, तो ये बोन टू बोन कनेक्ट करता है, बोन टू बोन है हमारा सेकंड, राइट। आर जो है कार्टिलेज, आर क्या करेगा, R smoothen the joints of two bones, right. तो यहाँ पर हो गया ये आर, जिसका कि ऑप्शन हो गया थर्ड। और blood transport gases, nutrients and hormones, यानी कि एस जो है ये हो जाएगा फर्स्ट। तो अब हम ऑप्शंस देख लेते हैं किसमें ये करेक्ट फिट बैठ रहा है। पी का फोर्थ देखिए बी और डी में ही दिया हुआ है, तो इन दोनों में से ही कोई करेक्ट ऑप्शन होगा। क्यू टू, क्यू हमने टू लगाया है, फिर थर्ड और ये, तो हमारा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो गया। हिंदी में भी सेम दिए हुए हैं, कंडरा, कंडरा फोर्थ से मैच हो रहा है, यानी कि मांसपेशी को अस्थि से जोड़ता है। स्नायु क्या करता है, दो अस्थियों को जोड़ने का काम करता है, ठीक है। उपास्थि क्या करती है, उपास्थि।
अस्थियों की संधि को चिकना बनाती है और रुधिर यानी कि खून, ब्लड जो है वो हार्मोन, पोषक तत्व तथा गैसों का परिवहन करने में मदद करते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। Question number 26, tincture iodine is a mixture of, किस किस का मिक्सचर है, यानी कि ठोस का द्रव में है, ठो, ठोस का ठोस में है, द्रव का द्रव में है, गैस का द्रव में है। तो टिंचर आयोडीन जो है वो हम जानते हैं कि क्या है, आयोडीन के साथ हम एक एल्कोहल को मिला देते हैं तो हमारा टिंचर ऑफ आयोडीन बन जाता है। एल्कोहल क्या है, लिक्विड है, द्रव है, और आयोडीन जो है वो सॉलिड है, सॉलिड यानी कि ठोस है। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं कि ठोस और द्रव्य में कौन सा ऑप्शन करेक्ट आ रहा है। देखिए सॉलिड इन लिक्विड यानी कि बी जो है ये ऑप्शन करेक्ट होगा, ठोस का द्रव्य में। ठीक है, ठोस क्या है यहाँ पर, आयोडीन, और द्रव्य क्या है, अल्कोहल। क्वेश्चन नंबर 27, इसमें देखिए in the given table match the items in column 1 to column 2। जैसे हमने उधर मैच किए थे अभी पिछले क्वेश्चन में, उसी तरीके से मैच करना है। आयरन क्या है, यहाँ पर लिख लेते हैं हम, के किससे मैच होगा, आयरन मेटल है, ठीक है। लोहा क्या है, धातु है। इसके बाद सोडियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड देखते हैं नॉन मेटल नहीं है, मेटल हो गया हमारा। सोडियम क्लोराइड कंपाउंड हो जाएगा, तो सोडियम क्लोराइड यानी कि एल के साथ क्या मैच हो गया, थर्ड। कार्बन नॉन मेटल है यानी कि एम जो है ये फर्स्ट के साथ मैच हो रहा है, और एन किसके साथ मैच होगा, फोर्थ के साथ, मेटलॉइड यानी कि इसकी जो प्रॉपर्टीज हैं, इसकी जो विशेषताएं हैं, ये मेटल और नॉन मेटल दोनों के बीच की इसकी प्रॉपर्टीज हैं, उसे हम क्या कहेंगे, मेटलॉइड कहेंगे, उपधातु कहेंगे। तो हमारा यहाँ पर ऑप्शंस देख लेते हैं। के का सेकंड, यहाँ पर देखिए के का सेकंड या तो ए ऑप्शन होगा या तो डी। एल का थर्ड, एल का थर्ड यहाँ पर भी सेम है। एम फर्स्ट, एम फर्स्ट यानी कि हमारा जो ए ऑप्शन है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। Question number 28, from the following statements which are true about suspension mixture, यानी कि निलंबन के बारे में कौन सी जो स्टेटमेंट है तीनों में से सही है। पहले स्टेटमेंट्स चेक कर लेते हैं फिर ऑप्शंस देखते हैं। The particle size is less than the particles of solution, विलयन के कणों से छोटा होता है तो बिल्कुल भी नहीं। सस्पेंशन यानी कि निलंबन के जो कण होते हैं वो विलयन के कणों से बड़े होते हैं, सॉल्यूशन के पार्टिकल से बड़े होते हैं। It is unstable in nature, बिल्कुल करेक्ट, अनस्टेबल होता है ये। Its particles can be separated by physical methods, यानी कि ये भौतिक विधियों द्वारा अलग किया जा सकता है, तो बिल्कुल अलग किया जा सकता है। तो हमारा आंसर क्या होना चाहिए जिसमें बी सेकंड और थर्ड सही हो, तो यहाँ पर देख लेते हैं, ये देखिए बी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पहले आपको क्या करना है, स्टेटमेंट्स को चेक करना है, कौन कौन सी करेक्ट है उनको देख लीजिए, और फिर उसके बाद ऑप्शंस पे जाइए कि वहां पर आपको क्या करेक्ट ऑप्शन मिल रहा है।
क्वेश्चन नंबर 29 देखिए, क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए, the incorrect match, correct match नहीं पूछा, इनकरेक्ट यानी कि कौन सा इनमें से गलत मैच है। ए ल्यूकोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट क्या है? स्टार्च, तेल तथा प्रोटीन ग्रेन्यूल का संग्रहण, store starch, oils and protein granules, बिल्कुल करेक्ट है। Chromoplast, keep the cell clean, बिल्कुल गलत, बिल्कुल ही गलत। ऑप्शन नंबर बी, इसका तो कोई रिलेशन ही नहीं है, इससे सेल को क्लीन रखने से इसका कोई रिलेशन नहीं है। क्लोरोप्लास्ट फिर भी चेक कर लेते हैं next, chloroplast perform photosynthesis, correct, because ये ग्रीन पिगमेंट होता है जो हमें पता है। राइबोसोम्स प्रोटीन सिंथेसिस यानी कि प्रोटीन संश्लेषण, ये सही है। हमारा जो आंसर गलत है वो ये है और हमसे इनकरेक्ट पूछा गया तो ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। Question number 30, which type of cell division is responsible for growth, यानी कि कोशिका विभाजन में से कौन सा वृद्धि के लिए उत्तरदायी है, ग्रोथ कराने के लिए। तो देखिए हमें पता है माइटोसिस क्या करता है, एक सेल से दो सेल बनाता है, फिर ये दो सेल से इस तरीके से जो है ये सेल्स बढ़ते जाते हैं, तो हमारा आंसर ए ही करेक्ट हो जाएगा। ये जो माइटोसिस है ये सेल डिवीजन होता है एक तरह का, जो कि ग्रोथ यानी कि वृद्धि बढ़ाने में मदद करता है। अब देखिए यहाँ पर इंस्ट्रक्शन ध्यान से देखिए, क्वेश्चन नंबर 31 से 35 यानी कि ऐसे पाँच क्वेश्चन हैं जिनमें कि दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं, एक है असर्शन, एक है रीजन, यानी कि एक है अभिकथन जिसे ए से बोला गया है और एक है कारण, उसी का कारण दिया गया है आर से। अब आपको ए बी सी डी किस हिसाब से चुनना है, ए तथा ए कब चुनेंगे आप, जब ए तथा आर दोनों सत्य होंगे यानी कि दोनों ट्रू होंगे, और आर जो है रीजन जो है वो ए का सही एक्सप्लेनेशन है। नेक्स्ट केस में बी में आप कब टिक करेंगे, जब ए और आर दोनों सही हैं लेकिन आर जो है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। सी जब ए ट्रू है और आर फॉल्स है, और डी जब ए फॉल्स है और आर ट्रू है। तो ये आपको ध्यान देना है कि क्वेश्चन नंबर 31 से 35 यानी कि ऐसे 5 क्वेश्चंस हैं जो असर्शन और रीजन के पूछे गए हैं। अब देख लीजिए पहला assertion reason 31 question, a solution is a homogeneous mixture, विलयन एक समांगी मिश्रण है, तो बिल्कुल सही, मतलब हमारा स्टेटमेंट ए तो करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, विलयन की बनावट समान होती है, solution has a uniform composition throughout, बिल्कुल सही, विलयन की जो बनावट होती है वो समान होती है, कॉम्पोजिशन यूनिफॉर्म होता है और उसी वजह से उसे हम होमोजेनियस मिक्सचर कहते हैं, यानी कि ए भी करेक्ट है, आर भी करेक्ट है, और ए जो आर जो है वो ए का करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। हमारा आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, option A.
Question number 32, assertion क्या है? Smooth endoplasmic reticulum SER helps in membrane biogenesis, true है ना, ए हमारा करेक्ट हो गया। Next, SER helps in manufacture of lipid molecule, R भी करेक्ट है, और क्योंकि ये लिपिड मॉलिक्यूल बनाता है इसीलिए मेम्ब्रेन बायोजेनेसिस में हेल्प करता है, क्योंकि मेम्ब्रेन्स में भी लिपिड होता है। तो यहाँ पर ये जो एक्सप्लेनेशन है ये भी करेक्ट है, तो यहाँ पर भी हमारा आंसर क्या होगा, option number A. Question number 33, root hairs are made of epidermal cells. Root hairs जो होते हैं, जड़ों का जो, अ, रेशे हैं वो एपिडर्मल कोशिका के बने होते हैं, तो ये हमारा क्या है, करेक्ट है। The root hair do not help in absorption of water and minerals, R हो गया हमारा गलत, राइट। आर जो है ये बिल्कुल गलत है क्योंकि ये अवशोषण करने में मदद करते हैं, यहाँ नहीं लिखा हुआ है तो ये गलत हो गया। इसमें हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, जहाँ पर कहा गया था कि असर्शन सही है और रीजन गलत है, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। Question number 34, assertion speed is a scalar quantity, चाल एक अदिश राशि है। स्केलर क्वांटिटी क्या होती है, जिनमें कि हम दिशा नहीं देखते, यानी कि डायरेक्शन को नहीं देखते हैं, इसमें सिर्फ हम मैग्नीट्यूड देखते हैं। अगला क्या है, कारण क्या दिया हुआ है, तो मतलब ए तो बिल्कुल करेक्ट है, स्पीड ऐसी ही क्वांटिटी है जिसमें हम दिशा नहीं देखते। वेलोसिटी क्या है, वेलोसिटी में हम दिशा देखते हैं, तो ये स्केलर क्वांटिटी ना होकर एक वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। नेक्स्ट, चाल का केवल परिमाण होता है, तो यही तो हमें पता है, है ना। स्केलर क्वांटिटी मतलब क्या, जिसका परिमाण हो, तो आर भी सही है और आर बिल्कुल सही रीजन भी है, तो ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा A. Question number 35, football has lesser inertia than a stone of the same size. Football का जड़त्व समान आकार का पत्थर की बॉल से कम होगा। देखिए, मास के साथ ही इनर्शिया, यानी कि जिसका मास ज्यादा होगा उसका इनर्शिया ज्यादा होगा, तो यहाँ पर फुटबॉल का मास कम होगा, ठीक है, तो इनर्शिया भी कम होगा, यानी कि ये ऑप्शन तो एकदम करेक्ट है। Next, inertia is the measure of mass, देखिए जो मैंने बताया बिल्कुल करेक्ट, तो ये यहाँ भी हमारा ऑप्शन जो हो जाएगा ए सही हो जाएगा। Question number 36, in the given picture RBCs, ये जो हैं ये लाल रक्त कणिकाएँ हैं, आरबीसी हैं, रेड ब्लड कॉर्पसल्स और red blood cells are placed in a solution X. कोई भी सॉल्यूशन एक्स दिया हुआ है जिसमें कि आरबीसी रखी हुई है। What could be the nature of the solution? देखिए अगर आप पिक्चर को ध्यान से देखें तो यहाँ लिखा हुआ है स्वोलोन आरबीसी, यानी कि आरबीसी जो है ये फूल चुकी है, ठीक है, ये फूल गई है, मतलब इसके अंदर पानी भर गया है। तो पानी किस केस में भरता है? जब जो सॉल्यूशन है वो हाइपोटोनिक होगा, मतलब उसमें पानी ज्यादा होगा, बाहर जो है वो पानी ज्यादा होगा, अंदर पानी कम होगा, तो पानी बाहर से अंदर की ओर जाएगा और ये जो आरबीसी है, जो लाल रक्त कणिका है, वो फूल जाएगी। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? अल्प सारण दाबी विलयन है ये। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, देखिए इसमें भी आपको मैच करना है, match the labelling X Y Z, ठीक है। एक्स वाई जेड देखिए यहाँ पर एक्स क्या है पहले तो पहचानना है, वाई क्या है पहचानना है और जेड क्या है पहचानना है। तो एक्स हम जानते हैं क्या है, क्लोरोप्लास्ट है, हरा हरा दिखाई दे रहा होगा आपको। वाई क्या है, न्यूक्लियस, ठीक है, न्यूक्लियस यानी कि केंद्रक है। और जेड क्या है, वैक्यूल यानी कि रिक्तिका है, ठीक है। ये प्लांट सेल का डायग्राम है, ठीक है, पादप कोशिका है ये। तो यहाँ पर ये जो बड़ी सी दिखाई दे रही है हमें खाली जगह जो लेबल की गई जेड से, ये वैक्यूल है या फिर रिक्तिका है। अब देखिए, अब हमने पहचान लिया, अब हमें इसके सामने जो इसके फंक्शन दिए हुए हैं, कार्य दिए हुए हैं, उनसे मैच करना है। एक्स हमारा था क्लोरोप्लास्ट, तो क्लोरोप्लास्ट क्या करेगा, परफॉर्म फोटोसिंथेसिस, यानी कि सेकंड, एक्स के साथ सेकंड मैच होगा। देखिए पहले एक्स के साथ कुछ सेकंड दिया हुआ है क्या कहीं पे, सिर्फ एक ही ऑप्शन, ऑप्शन नंबर सी में ही सिर्फ एक्स के साथ सेकंड दिया हुआ है, तो हमारा ये जो ऑप्शन है ये करेक्ट हो जाएगा। चेक कर लेते हैं जेड का वन, जेड क्या है हमारा, जेड है वैक्यूल, आर स्टोरेज सैक्स, मतलब ये ठोस और तरल पदार्थों का संग्रहण करता है, बिल्कुल सही, रिक्तिकाएं यही करती हैं। और वाई क्या है, थर्ड वाई यानी कि कंट्रोल ऑल सेलुलर प्रोसेस, बिल्कुल करेक्ट, कोशिका के सभी उपापचय क्रियाओं का नियंत्रण करना। तो ये हमारा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो गया। देखिए हमने सिर्फ एक ही पता किया था और हमारा आंसर आ गया। तो एक बार चेक कर लीजिएगा, पहले एक कोई भी करके या दो करके जो आपको बिल्कुल कंफर्म हो, चेक कर लीजिए ऑप्शन में वैसा कोई ऑप्शन है क्या। अगर वैसे दो ऑप्शंस हैं तो आगे करिए, अदरवाइज आप डायरेक्टली भी टिक कर सकते हैं। Question number thirty eight, which is not a part of neuron. Neuron हमें पता है तंत्रिका कोशिका जो है ये कुछ इस तरीके की दिखाई देती है, ठीक है, सॉरी ये इस तरीके से नहीं, इस तरीके से रहेगी पतली, ठीक है। और यहाँ पर तो यहाँ पर बोला है कि इसका कौन सा हिस्सा नहीं है, न्यूक्लियस होता है यहाँ पर, केंद्रक बिल्कुल होता है, सेल बॉडी, ये पूरे को हम सेल बॉडी ही कहते हैं। डेंड्राइट, ये जो इस तरीके के इस तरीके के निकले हुए आपको बाल जैसे दिखाई देते हैं, ये डेंड्राइट्स होते हैं। तो तीनों ही हिस्से हैं। सिनैप्स जो है ये बिल्कुल भी नहीं होगा, तो ये नॉट अ पार्ट पूछा था, तो हमारा आंसर क्या होगा, सिनैप्स। सिनैप्स क्या होता है, दो आ, के बीच में जो गैप है उसको हम सिनैप्स कहते हैं, यानी कि दो नर्व सेल्स के बीच में जो है वो सिनैप्स। अब इसमें पूछा है कि पार्ट ऑफ न्यूरॉन कौन सा नहीं है, तो ये जो हिस्सा है ये पार्ट नहीं होता है।
Question number thirty nine, which among the following are not a characteristic of a compound, यानी कि यौगिक के इनमें से कौन से गुण नहीं है। Constituents of a compound cannot be separated by simple physical methods, यानी कि किसी यौगिक के संघटकों को सरल भौतिक विधियों द्वारा अलग नहीं किया जा सकता। बिल्कुल सही है। हमसे पूछा है कौन सा कैरेक्टरिस्टिक नहीं है। A compound contains different elements in a fixed ratio, बिल्कुल है ना, जैसे H2O है तो ये एक कंपाउंड है, इसके रेशियोज फिक्स्ड हैं कि H किस रेशियो में होगा और O किस रेशियो में होगा। NaCl है मान लीजिए तो इसका रेशियो जो है वो फिक्स्ड है। Properties of a compound are entirely different from those of the elements present in it, बिल्कुल सही। Na के जो प्रॉपर्टीज हैं वो अलग होते हैं, Cl के अलग होते हैं, लेकिन जब ये कंबाइन होता है तो ये नमक बनाता है, सॉल्ट बनाता है, कॉमन सॉल्ट, और इसकी प्रॉपर्टीज एकदम ही अलग हो जाती हैं, तो ये भी सही है। A compound is a heterogeneous mix, like it is heterogeneous in nature, no, यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक यौगिक प्रकृति में विषमांगी होता है, ये क्या होता है, समांगी होता है, विषमांगी नहीं होता है, होमोजेनियस होता है नेचर में, राइट। तो ये हमारा जो है करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि हमसे पूछा था कि गलत कौन सा है। Question number forty, a student observed a slide of muscular tissue. एक मस्कुलर टिश्यू की स्लाइड देखी उस किसी बच्चे ने, ठीक है, अंडर माइक्रोस्कोप, किसके नीचे, सूक्ष्मदर्शी के नीचे, विच इज सिलेंड्रिकल. अब देखिए प्रॉपर्टीज दी हुई हैं, पहली प्रॉपर्टी सिलेंड्रिकल है, ठीक है, स्ट्राइप्ड है यानी कि उसमें लकीरें बनी हुई हैं, और वॉलेंट्री है यानी कि ऐच्छिक, मतलब आप उससे खुद से कार्य करवा सकते हैं अपनी मर्जी से। Which type of muscular tissue is it? तो स्मूथ मसल में यानी कि चिकनी पेशी में स्ट्राइप नहीं होती है, तो ये तो गलत हो गया। कार्डियक मसल वॉलेंट्री नहीं होती, इनवॉलेंट्री होती। हम अपने हिसाब से जो हमारे दिल में जो मसल्स हैं, पेशियां हैं हृदय वाली, उनको हम अपने हिसाब से कार्य नहीं करवा सकते, तो ये भी नहीं होगा। स्ट्राइएटेड मसल्स, ये होगा हमारा आंसर सी, रेखित पेशी। क्यों? सिलेंड्रिकल होती हैं, ठीक है, बेलनाकार होती हैं इस तरीके से, धारीदार होती हैं, इसमें धारी धारी आपको दिखेगी, और प्रकृति इनकी ऐच्छिक होती है, मतलब हम इसको अपने हिसाब से हिला सकते हैं। तो हमारा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। Question number 41, cheek cells are the part of which type of epithelial tissue? ये देखिए, इस ये जो टिश्यू वाला चैप्टर है इसमें कुछ टिश्यूज लिखे हुए हैं, एग्जाम्पल्स लिखे हुए हैं, ये आपको खुद याद करने पड़ेंगे, ठीक है, सभी याद करके जाइएगा, कोई भी पूछे जा सकते हैं, जैसे किडनी में पूछ सकते हैं, न्यूरॉन्स में कौन से होते हैं, ब्लड में कौन से होते हैं, तो इस तरीके से अलग-अलग सेल्स में कौन से एपिथेलियल टिश्यूज पाए जाते हैं या कौन सा तरह का टिश्यू है, ये आप याद कर लीजिएगा। इसमें आंसर जो होगा वो बी करेक्ट होगा, शल्की एपिथेलियम या फिर squamous epithelium.
Question number 42 which is not found in a prokaryotic cell यानी कि प्रोकैरियोटिक कोशिका में क्या नहीं पाया जाता? तो हमें पता है प्रोकैरियोटिक कोशिका क्या होती है, जिनमें जो मेम्ब्रेन है, न्यूक्लियस की जो मेम्ब्रेन है, ये नहीं होती है, ठीक है? जितने भी अंग, कोशिका अंगक हैं, उनमें भी मेम्ब्रेन नहीं होगी, वो भी झिल्ली नुमा नहीं होंगे। तो अब देखते हैं ऑप्शन, साइटोप्लाज्म होता है, सभी सेल्स में होता है, क्रोमोसोम भी होता है, मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स, देखिए मेम्ब्रेन हो या झिल्ली हो अंगकों में बिल्कुल भी नहीं, ये नहीं पाया जाता, तो नॉट पूछा था हमसे, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। Question number 43 which of the following are true about force, यानी कि बल के लिए कौन से सत्य हैं? Unbalanced force can change the shape of a body. Unbalanced force कौन सी? जिसमें यहाँ से जो फोर्स लगाई गई है और यहाँ से जो फोर्स लगाई गई है ये बैलेंस्ड नहीं है। अगर बैलेंस्ड होगी तो क्या होगा, एक ऑब्जेक्ट मूव ही नहीं हो सकता, यहाँ से भी सेम फोर्स, यहाँ से भी सेम फोर्स, मूव नहीं होगा। यहाँ बोला है unbalanced force can change the shape of the body, yes बिल्कुल कर सकता है। Balanced forces can change the state of rest, मैंने अभी कहा बैलेंस होगा तो मूव नहीं करेगा, तो स्टेट ऑफ रेस्ट चेंज नहीं होगा, तो ये इनकरेक्ट हो गया। Balance force can do, balanced forces do not produce any acceleration. Acceleration कब प्रोड्यूस करेगा? जब मूव करेगा, कोई वेलोसिटी होगी, कोई वेग होगा। यहाँ वेग नहीं है तो ये बिल्कुल एक्सेलरेशन नहीं करता है, जो कि हमसे कहा गया है। To accelerate the motion of an object, यानी कि एक्सेलरेट कराने के लिए, किसी वस्तु को गति को तेज करने के लिए हमें क्या करना है? अब बैलेंस्ड फोर्स is required, नहीं, अनबैलेंस्ड फोर्स चाहिए। जब बैलेंस होगा तब तो वो मूव कर ही नहीं सकता, तो ये भी गलत। अब हम ऑप्शंस देखते हैं जिसमें वन और थ्री सही बोले हों, तो ये जो बी ऑप्शन है ये हमारा हो जाएगा करेक्ट, क्योंकि हमसे पूछा था ट्रू अबाउट फोर्स, बल के लिए कौन सा सही है, सत्य कौन सा है? असंतुलित बल वस्तु के आकार को बदल सकता है और संतुलित बल कोई त्वरण उत्पन्न नहीं करता है। Question number 44, functional segment of DNA, यानी कि डीएनए के क्रियात्मक खंड को हम क्या कहते हैं? हम कहते हैं उसे gene, option number B. 45 question, match the organelle in column 1 to their function in column 2, यानी कि यहाँ पर ए जो है पी क्यू आर एस ये दिए हुए हैं ऑर्गेनल्स, यानी कि अंगक दिए हुए हैं, और इनके हमें कार्य से इनको मैच करना है। माइटोकॉन्ड्रिया का कार्य क्या होता है? पी का कार्य देखिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर थ्री दिख रहा होगा आपको, एटीपी प्रोड्यूस करना, एटीपी का निर्माण करना। राइबोसोम क्यू अभी हमने देखा था पिछले क्वेश्चन में, प्रोडक्शन ऑफ प्रोटीन्स, प्रोटीन का निर्माण या संश्लेषण, तो क्यू का फर्स्ट। आर गोल्जी बॉडी.
गोल्जी बॉडी, गोल्जी काय जो हैं वो क्या करेंगे, वो लाइसोसोम के निर्माण में मदद करते हैं, यानी कि सेकंड। और डी, डी जो है, जो दिया हो, सॉरी डी नहीं एस दिया हुआ है, एस क्या करेगा, प्लास्टिड्स क्या करेंगे, हेल्प इन फॉर्मेशन नहीं, मेक्स प्लांट्स ऑटोट्रॉफ्स, यानी कि इनमें क्लोरोप्लास्ट होता है तो ये ऑटोट्रॉफ बनाते हैं। अब देखिए पी का थर्ड, पी का थर्ड देखिए हम एक भी सॉल्व करते तो हमारा हो जाता, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, पी का थर्ड, क्यू का फर्स्ट, आर का सेकंड और फोर्थ, ये हमारा करेक्ट ऑप्शन है। Question number 46, the waste disposal system of the cell lysosome. Lysosome को हम क्या कहते हैं, हम इसको कहते हैं suicide bag of the cell भी कहते हैं, क्योंकि ये सेल को साफ रखता है और अगर मान लीजिए सेल में कोई गंदगी हो जाती है खुद ही फूट जाएगा और सेल को डाइजेस्ट कर लेगा, इसलिए इसको कहते हैं suicide bag of the cell. दो चीजों के नाम दिए हुए हैं, एक तो माइटोकॉन्ड्रिया का भी नाम दिया हुआ है स्पेशल, क्या है, कोशिका का बिजली घर या फिर power house of the cell, और लाइसोसोम का, तो ये आप जरूर याद रखिएगा, ये पूछे जा सकते हैं आपसे। Question number 47, object X of 10 KG, ठीक है लिख लेते हैं एक्स ऑफ 10 केजी यहाँ पर, and Y of 20 KG are moving with the velocity of 20 metre per second. X की दी हुई है 20 मीटर पर सेकेंड क्योंकि आगे रिस्पेक्टिवली लिखा हुआ है, तो पहले एक्स की फिर वाई की, वाई की कितनी है 5 मीटर प्रति second. Which object will have greater momentum, तो हमें पता है मोमेंटम क्या होता है, P is equals to M V, यानी कि मास इनटू वेलोसिटी। तो हम इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे। यहाँ पर देखते हैं P की वैल्यू क्या आती है, स्मॉल p, 10 into 20 क्या हो जाएगा 200, और इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी टू फाइव ज़ा टेन हंड्रेड। तो यहाँ जो मोमेंटम है ये किसका ज्यादा है, x का ज्यादा है। अब देखते हैं x पहला ही ऑप्शन हमारा करेक्ट हो गया। वैसे भी हम ऑप्शंस देखिए y, y और नीचे देखिए y will always have greater, मतलब ये ऑप्शन और ये ऑप्शन तो सेम ही हो गए, तो ये तो नहीं हो सकता ना ये हो सकता है। Both have same momentum, same नहीं है, हमने निकाल के देखा तो हमारा ऑप्शन जो है वो x करेक्ट है। वेरी, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, न्यूमेरिकल देख के आप लोगों को लगेगा कि बहुत ही हार्ड है, बट अगर आपको फॉर्मूला याद है P is equals to M V और M और V की वैल्यू दी हुई है, अलग-अलग निकाल लीजिए, आंसर आराम से आ जाएगा। लास्ट क्वेश्चन, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन ये भी। The given velocity time graph showing the motion of a wheel 5 kg, यानी कि मास पहले हम लिख लेते हैं किसी भी चीज का जो भी दिया हुआ है, ये क्या है 5 kg।
Moving along a straight line on a road how much force हमसे पूछा क्या गया है? फोर्स पूछी गई है। फोर्स का फॉर्मूला हमें पता है एम ए यानी कि मास इंटू एसेलरेशन मास दिया हुआ है। एसेलरेशन हमें इसकी मदद से वेलोसिटी टाइम ग्राफ की मदद से निकालना है। एसेलरेशन का फॉर्मूला हमें पता है। V minus U upon T V क्या है? फाइनल वेलोसिटी F क्या है? इनिशियल वेलोसिटी तो इनिशियल वेलोसिटी हमारी कितनी है? 20 है। शुरुआत में वेलोसिटी देखिए 20 है। तो यहाँ पर हमने लिख लिया 20 फाइनल ज़ीरो हो गई है लास्ट में आकर ज़ीरो और टाइम कितना लिया पूरा? यहाँ पर 10 10 सेकेंड्स तो ये हो गया। ये हो गया माइनस टू क्योंकि ये और ये कट जाएँगे, ये माइनस टू अब यहाँ पर पुट कर लेते हैं F is equals to M A M है फाइव इंटू माइनस टू है, याद रखिएगा माइनस टू और माइनस टू होगा तो ये हो गया माइनस टेन न्यूटन। यहाँ पर आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। बहुत ही इजी था, देखिए ग्राफ की मदद से आप एसेलरेशन कैसे निकाल सकते हैं। वैल्यू देखिए फाइनल ज़ीरो इनिशियल ट्वेंटी फॉर्मूले में पुट कर लीजिए, आपको ऑप्शन सही मिल जाएगा। आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, कमेंट करके बताइए कैसा लगा, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब करिए चैनल को ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। पार्ट थ्री भी जल्दी ही आएगा इस सैंपल पेपर का, practice paper का, तो वेट करिएगा उस वीडियो के लिए, सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you so much.